हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए देखिए हम आज से doubly linked list पढ़ रहे हैं। तो इनफैक्ट हमने लास्ट लेक्चर में हमने सीखा था कि doubly linked list क्या होता है। ओके, तो इस तरह से देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पर कोडिंग की है। तो हमने अपने doubly linked list को इस तरह से स्ट्रक्चर की सहायता से डिक्लेयर कर लिया है। ओके, और चलिए मैं इस बार क्या करता हूँ, देखिए मैं ना आ, मैं क्या करूँगा कि जो भी हमने यहाँ पर सिंगली linked list का कोड लिखा है और अब मैं doubly linked list का कोड लिख रहा हूँ, तो बाद में ना मैं हर एक कोड को मिक्स करके एक सिंगल प्रोग्राम बनाऊंगा और उस प्रोग्राम में हमारा सिंगली linked list का भी कोड होगा, doubly linked list का भी कोड होगा, स्टैक का होगा, क्यू का होगा, ट्री होगा, जो भी हम पढ़ेंगे सारे कोड को हम कंबाइन करेंगे। तो देखिए हमने जब सिंगली linked list समझा था तो वहाँ पर हमने नोड रखा था नाम, राइट। और जब मैं doubly linked list यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ तो यहाँ पर भी हमने नोड नाम, नोड नाम रखा है। तो लेट्स से मैं इस बार थोड़ा चेंज कर लेता हूँ, यहाँ पर मैं कैपिटल एन कर लेता हूँ, ओके, ताकि जब मैं बाद में कोड को मिक्स करूँ तो एक ही नाम से दो स्ट्रक्चर हमारे पास ना रहें, ठीक है। तो हमने यहाँ पर कैपिटल एन कर लिया है, ठीक है। और देखिए हमने पहले से ही कोडिंग कुछ करके रख लिया है ताकि ज़्यादा टाइम ना लगाना पड़े। तो जब हमने स्ट्रक्चर बनाया है देखिए, तो एक डेटा वाला पार्ट है और दो हमने पॉइंटर बनाया है, नेक्स्ट और प्रीवियस। अब ये नेक्स्ट और प्रीवियस क्यों होते हैं ये मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक। फिर देखिए हमने मीनू फंक्शन बनाया है, तो मीनू फंक्शन का हमने जो एम है वो कैपिटल में कर लिया है, राइट। तो एम कैपिटल है मीनू, और जो सिंगली linked list में हमारे पास मीनू था उसका एम स्मॉल में है, ओके, इस तरह से था। तो मैं फंक्शन को ना कुछ चेंज करता हुआ चलूँगा ताकि जब मैं पूरे कोड को मिक्स करूँ तो सेम नाम से हमारे पास दो फंक्शन ना रहें, ठीक है। तो यहाँ पर हमने मीनू बना लिया है और इसमें हमने देखिए नोड को इंसर्ट करने के लिए ऑप्शन बनाया है तीन, insert at start, insert at last और इंसर्ट एट स्पेसिफिक पोजीशन। इसी तरह से हमने बनाया है डिलीट करने के लिए delete first, delete last, delete specific node. फिर हमने एक ऑप्शन बनाया है शो list के लिए और फिर एक अपडेट नोड को अपडेट करने के लिए, और हमने नाइन ऑप्शन में बनाया है कि एग्जिट करने के लिए, राइट। और फिर मैं क्या कर रहा हूँ, यूजर की चॉइस को इनपुट कर रहा हूँ और उस चॉइस को मैं रिटर्न कर रहा हूँ। तो ये वही सिंपल सेम कोड है जो सिंगली linked list में हमने किया था। और फिर मेन फंक्शन में हमने एक इनफाइनाइट लूप लगाया है और स्विच के अंदर हमने मीनू को कॉल किया है, तो मीनू से जो भी रिटर्न होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। और हमने यहाँ पर देखिए नाइन केस बनाए हैं, केस वन टू नाइन, ठीक है, और एक डिफ़ॉल्ट ऑप्शन है हमारे पास, ठीक है। तो इतना आपको क्लियर है, ये सेम कोड है, सेम टू सेम कोड है, इसलिए हमने पहले से कोडिंग कर ली है ताकि इसमें हम ज़्यादा टाइम ना लगाएं, ओके।
तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। तो आई होप कि आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। ये कोड मैं पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ जब मैं सिंगली linked list पढ़ा रहा था, इसलिए हमने सारी चीज़ें बना ली हैं, राइट। तो अब सबसे पहला देखिए मेरा काम क्या है कि मुझे एक हेड बनाना पड़ेगा, है ना, मुझे एक हेड बनाना पड़ेगा। लेकिन जो मैं इस बार हेड बनाने वाला हूँ वो मैं मेन फंक्शन के अंदर बनाऊंगा, बाहर मैं ग्लोबली नहीं बनाने वाला हूँ, जैसा हमने linked list के केस में समझा था। हालांकि वहाँ पर भी हमने आपको बताया था कि अगर हम हेड को मेन फंक्शन के अंदर डिक्लेयर करें तो किस तरह से कोडिंग करनी है। तो हमने इंसर्ट फंक्शन की कोडिंग आपको बताई थी। तो आई होप कि आपने हर एक फंक्शन की कोडिंग को अपने से किया होगा, राइट। तो सबसे पहले मुझे देखिए एक हेड बनाना पड़ेगा। तो मैं लिखूंगा स्ट्रक्ट नोड और मैं लिखूंगा हेड, स्ट्रक्ट नोड हेड, ठीक है। और मैं यहाँ पर हेड में एच मैं कैपिटल कर ले रहा हूँ, ओके। और इसमें मैं शुरू में कर रखूँगा क्या, नल। तो जब भी हेड में हमारे पास नल होगा इसका मतलब क्या, हमारी doubly linked list इम्पटी है। तो हमने यहाँ पर एक हेड नाम से वेरिएबल बना लिया है, लेकिन ये एक पॉइंटर वेरिएबल है, ठीक है। अब चलिए हम क्या कहते हैं कि हम इंसर्ट फंक्शन की कोडिंग बनाते हैं इस फर्स्ट वाले की, राइट, इंसर्ट एट स्टार्ट। तो हम लोग देखेंगे कि अगर हमारे पास कोई doubly linked list हो तो उसके बिगिनिंग में, स्टार्ट में किस तरह से नोड को इंसर्ट करते हैं। तो अब इंसर्ट अगर मुझे करना है तो सबसे पहले मुझे नोड क्या करना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा, है ना। तो बार-बार मुझे नोड बनाना पड़ेगा जब भी मैं इंसर्ट करना चाहूँगा। तो इसलिए मैं एक फंक्शन बनाने वाला हूँ, जैसे हमने सिंगली linked list में बनाया था कि मैं उस फंक्शन को कॉल कर लूँगा, वो फंक्शन एक नोड को बनाएगा और उस नोड का एड्रेस हमें रिटर्न कर देगा, ठीक है। तो मैं उस फंक्शन को बनाता हूँ। तो उस फंक्शन का मैं लेट से नाम रख रहा हूँ क्रिएट नोड, और मैं यहाँ पर डी लगा दे रहा हूँ लास्ट में, राइट। तो ये कैपिटल में डी लिख दे रहा हूँ, तो ये लास्ट में डी जो है वो बताएगा कि ये doubly linked list के लिए है, ओके, है ना। क्योंकि देखिए क्रिएट नोड नाम से फंक्शन हमने सिंगली linked list में भी बनाया था। तो जब मैं बाद में इस कोड को क्या करूँगा, मैं मिक्स करूँगा आपस में, तो नाम चेंज रहना चाहिए, राइट। इसलिए हमने यहाँ पर डी लगा लिया है ताकि हमें पता रहे कि ये फंक्शन डिफरेंट है, ठीक है। और अभी मैं इस फंक्शन का रिटर्न टाइप नहीं रख रहा हूँ, बाद में मैं इस फंक्शन का रिटर्न टाइप रखूँगा। तो फंक्शन का ये नाम हो गया, और फंक्शन में मैं क्या करूँगा कि उस नोड का जो डेटा वाला पार्ट होगा उसमें मैं वैल्यू पास करूँगा। तो मैं लिख देता हूँ इंट, लेट से मैं वैल्यू कर लेता हूँ, ओके।
मैं क्या करूँगा, अब मुझे एक नोड को बनाना है, तो नोड को बनाने के लिए मैं किसका यूज करूँगा, मैलाक का यूज करूँगा। और मैलाक में हम लोग क्या पास करते हैं, साइज ऑफ। साइज ऑफ मुझे क्या, कौन सा वेरिएबल बनाना है, मुझे स्ट्रक्ट नोड टाइप का वेरिएबल बनाना है, इसलिए हमने इसमें स्ट्रक्ट नोड का साइज पास कर दिया। अब मैलाक फंक्शन क्या करेगा, एक वेरिएबल बनाएगा और उसका एड्रेस रिटर्न करेगा। तो अगर उसका एड्रेस रिटर्न करेगा तो हमें एड्रेस को स्टोर करने के लिए एक वेरिएबल पॉइंटर बनाना पड़ेगा, तो हमने पी बना लिया। और क्योंकि मैलाक फंक्शन वॉइड टाइप का एड्रेस रिटर्न करता है तो उसको लेट से मैं टाइप कास्ट कर लेता हूँ स्ट्रक्ट नोड स्टार टाइप में, है ना। तो इस तरह से पी पॉइंटर एक है जो नोड हमने बनाया उस नोड को पॉइंट कर रहा है। तो अब जो क्या हुआ यहाँ पर समझिए कि जैसे ही हमने एक नोड बनाया तो इस लेट से हमारे पास ये एक नोड बन गया। ओके, अच्छा मैं एक काम करता हूँ कि मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। अच्छा इसी को समझ लेते हैं हम। मान लीजिए कि ये वाला नोड बन गया और एक पी पॉइंटर है जो इसको पॉइंट कर रहा है, है ना। तो हमने एक नोड बनाया, अभी उसमें वैल्यू कुछ नहीं है, जो यहाँ पर हमने नल लिखा है या वन है या नल है, अभी उसमें वैल्यू कुछ नहीं है। उसमें क्या होगा, गार्बेज वैल्यू होगी। लेकिन जो भी नोड का एड्रेस होगा 5000 वो पी में चला जाएगा और पी इसको क्या कर रहा है, पॉइंट कर रहा है। तो अब मुझे क्या करना है कि जो ये डेटा है इसमें वैल्यू को हमें रखना है, तो हम पी एरो डेटा लिखेंगे तो हम डेटा को क्या करेंगे, एक्सेस कर लेंगे। तो मैं लिखूंगा P arrow data equals to value, है ना, जो भी वैल्यू मैं पास करूंगा। और जो पॉइंटर है उसमें कुछ गार्बेज वैल्यू होगी, है ना, और वो गार्बेज वैल्यू किसी न किसी मेमोरी ब्लॉक का एड्रेस हो सकता है, और वो पर्टिकुलर मेमोरी ब्लॉक हमने अपने प्रोग्राम के लिए क्या है, एलोकेट नहीं किया है। तो हमारा पॉइंटर जो है नेक्स्ट और प्रीवियस उसमें गार्बेज वैल्यू है, तो वो एक ऐसी लोकेशन को पॉइंट कर रहे हैं जिसको हमने रिजर्व नहीं किया है, वो एक अननोन लोकेशन है। तो इस केस में जो हमारे पास पॉइंटर है नेक्स्ट और प्रीवियस, वो एक डैंगलिंग पॉइंटर बन जाएंगे। लेकिन मैं नहीं चाहता कि वो डैंगलिंग पॉइंटर हो, मैं ये चाहता हूँ कि वो शुरू में किसी को भी पॉइंट ना करें। तो इन दोनों नेक्स्ट और प्रीवियस में मुझे नल रखना पड़ेगा। तो मैं कैसे एक्सेस करूँगा, मैं लिखूँगा पी एरो नेक्स्ट नल, है ना, और पी एरो प्रीवियस को मैं क्या कर दूंगा, नल कर दूंगा। तो इस तरह से नोड बन गया। अब जो ये नोड बना जिसका एड्रेस पी में है, इसे हमें रिटर्न करना है। तो मैं यहाँ से लिखूंगा रिटर्न पी, तो उस नोड का एड्रेस रिटर्न हो जाएगा। और अगर मैं उसको रिटर्न कर रहा हूँ तो उसका रिटर्न टाइप क्या होगा इस फंक्शन का, इस फंक्शन का रिटर्न टाइप होगा स्ट्रक्ट नोड स्टार, क्योंकि मैं एड्रेस रिटर्न कर रहा हूँ। ठीक है, इस तरह से हमने इस फंक्शन को डिफाइन कर लिया है। तो जब भी मैं इस फंक्शन को कॉल करूँगा और उसमें हम वैल्यू पास करेंगे तो ये फंक्शन क्या करेगा, एक नोड बनाएगा जिसमें तीन फील्ड होगी, एक होगी डेटा वाली, एक होगी नेक्स्ट, एक होगी प्रीवियस। और डेटा में क्या जाएगा, जो हम यहाँ पर वैल्यू पास कर रहे हैं, और जो नेक्स्ट और प्रीवियस हैं उसमें दोनों में नल रहेगा, राइट। तो इस तरह से हमने देखा कि किस तरह से हम क्रिएट नोड फंक्शन को कॉल करेंगे, उसके मेंबर वेरिएबल में हम किस तरह से वैल्यू रखेंगे जो भी वेरिएबल बन रहा है, और वो वेरिएबल हम मैलाक की सहायता से बना रहे हैं डायनेमिकली, ठीक है। तो आई होप कि आपको इतना समझ में आया होगा, और अगले अपने हम वीडियोस से इंसर्ट फंक्शन बनाना स्टार्ट करेंगे जिसमें हम देखेंगे किस तरह से नोड को ऐड कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा, and thank you so much, bye bye.